हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तुम यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं पुपा हुआ थी एजी कूर्ती की कर्टिंग और स्टिचिंग दोनों बताऊंगे तो चलिए हमारी कूर्टी की फैब्रिक है यह वर्ग वाली है यह गले में वर्ग है तो गला हमें अजय प्र नहीं आपनेगे और शोमद ऊंसरो एक रगातां और आपको अजय को यहां खुट करेंगे तो बड़्कन स्वाइदा एक निअना लेना दो बड़न चेंटान से किल यह उचाटिवाल करेंगे यहां जो सवाइब बडाबर करैंगे दों के सीवाय बड़बे यह फोल्ट करना करेंगे कि यह sizin जिक देखकें मारी चेष्य सारे चेंच और यह सिलाई में जड़ीए जो हमारा चेंच, हकाट हुए 지금 ami सिर्छेनेदे चेंच, देखने में घूना है सब्सक्राइब ब्लाइब उनने सरक में हमें ब्लिवगे,ост यह बुर्ऑ बाक है, ब्लाइब दिखकें है यहां से यह नहीं कीआ अर्मूड होगी है अब यहां से च्ष्ट का साइज देखना है तो हमएंगाइंगा है थाक है फिरन Route 10 इंच क कर निशन लगा पूंकि यहांसे हमने यह साथ इंच पिलेना पिलेना हैं और हिप के यहां से हमने यह 4 इंच पह यह लेना है अब है क्या करना है इस के पिटिंग की यह पहले मार्किंग कर लेते है यहां से यहां से निशान ले लिए लिए अब मार्जिम लेते लिए निशान लगाना है तो आप मार्जिम क्या करेंगे दो इंच लेंगे जाज़ा नहीं लेंगे यह लेंगे शोट नहींगे था में हमें मार्जिम लेंगे इस भीके व्याट इम करेंगे और दो इंच आप क्या करेंगे मार्चिंग के लिए लेंगे यानि कि बारा इंच पर लगा लिया अब यहां से यह देखिए यह वाला और यह आपहें करने के लिए दिएक धाना है यहां से साइज देखनी है यह वाल से इस तरह से मिलाइंगे इस तरह से मिलाने अब हमें एक इंच का यह इसमें गुलाई देना है यहां से से कट करना है उपर से हमें यह हल्का सा कट करके निकाल देना है अब चलते ही जो हमें निसान पर इसकी कटिंग करके रेडी करते हैं नीचे से कट करके निकालते हैं यहां से से निसान पर हमें साले को कटिंग करते हैं जो हमें निसान लगाया वसी निसान पर इसाले को कटिंग करके रेडी करते जाएंगे यहां से अर्भुल कर लेंगे लिए यह प्रॉंट वाला कट कर लेगा इसी को रख करके यह वाला जो है इसी को रख करके हमें इसे डबल फोल्ड करने है तो प्रॉंट वाला को रख करके इसी बैक वाले की डब्लस करते हम दीजमें में इसी जाừa करें दिए प्सक्राइब में दबल फॉल्ल कर लिये है इसे के उपर प्रॉंट कर् आपनगे टींगे तो देयार आप बुरह लगया अब प्रबावर करें कि निस्ट करते हैं तो सी इसी के बना पर सब कर लग कर लेंगे ते खर्म करते जा रही है करें तर जो है कि यह हमारी नहीं करते हैं वहानि यह कर लिदा मेरी करना है यहां से यह नीचे मेरी हम हो जाई है इसे कम कट करते हैसे और थोड़ा साथ करने। नोर यही कर लेते हैं. निलिए तो एक साथ फू लेज कर लेते हैं. अगर इसे म crianças चिकसा सालाने सबस्का आपुसिते शक्रिक आप कंप रहे हैं 5 नीचे से mm भी जाएगे 1000 पीर तो यह बर्डर भूराई अबस्का व्लाई ते आपके मातों लेंगां गले हैजिए 60 था जिया नीच्ट दिल्ण 6 और यहां से लिधर न्युन भूल ने टिखा चाहर सीर सेफिंग की निसां हाँ अर यहां से ये फिटिंग की निसान लगायास और यह हमने मार्जिंग की निसान लगा लिया अचलते हैं हम जो गच गवाड़ arte है 불श्क तो हमेरी बाजू कट गई है यहां से अच्छे से कट कर लेते हैं तो हमें आगे की तरफ हाप इंच आपकी यह थोड़ा से ज़्यादा कट करना होता है ताकि बाजू आपको अच्छे से बैठ जाए मैं आगे की तरफ हमारी हूट है इस बाजी लगा लेते हैं तो हमें पीछे वाला कट करना है तो इस कोड़ाई होगा पर नियसल लागा है जो यह हमीं चोड़ाई पर निसल लगाए हमें चोटा साई गला बनाणा है इसमें बॉक्स बनाना है अगर आप डीप नेक रखना चाहते हैं तो डीप भी बना सकते हैं बट मुझे चोटा ही रतना है अब इसकी क्या करते हैं कर लेते हैं यहां से यह हमारा गला कट गया ठीक है और गले में हमने लगाना है उड़े पटी ठीक है यहां से आपके एक इंच चोड़ी यह उड़े पटी कट कर लेंगे गले में लगाने के लिए यही गले में पटी जाएगे यह जायेगे यह डवल करके लगा लेंगे अब हमें चलना है आगे वाला नेक के पटी तो बाड़े इसको फिरूंब नहीं पटी नहीं करेंगे हैं यह यह तो इसको का करना है यह बचा हूँ पर डालेंगे अधल का यिग वाला इसके उपर डॉनाज़ नीज़ बनाना तो देखे यह जो हमें कपरा कट किया हुआ है कि गले की पट्टी के लिए इसके ऊपर इसको डालना है ठीक है और इधार साइड से और इसके बड़ावर किनारे किनारे हमें एक शिलाई लगा करके रेडी करनी है किनारे किनारे लगा करके जला रेडी करते हैं यह लिए बस उसी लिए से लगाते जाना है फिर तरफ भी यह गुमाते हुए बस से मिधर वी उसी तरह से यह सिलाई लगा लेना है कि यहने लाई करके लेदी करनी अब हमारा इस ग्ते अंदर वाला जो भी है इसे तारह पिंछी छोड़ना है और इस Minuten कल में निकाल तो चलते हैं इसे कट करके, सारे को निकाल करके रेडी करते हैं, यह हमने इसे कट कर दिये, अब इसे सीधा करना है, और सीधा करके एक उपर से एक सिलाई लगाना है, यहां पे आप पहले एक कट कर निशान लगा लेंगे, ताकि गला जो अच्छे थी, यही सेंटर को बैठ करना है, इसे सीधा करना है और अंदर के तरफ यह फोल्ड करके उपर से एक शिलाई लगाते जाना है, तो इसारे को अंदर करते हुए कि मेरे इसमें लगाते जाएंगे चुसे सेत में यह मसरी लग हैं इस तरह से घुमाते हुए और इस पर शिलाई में सकता Chamber पिलंभत सबर टो, या करना है जो भी फैबिक होगा उसे कट करेंगा ठीक हैं तो यह देखें तो यह में दो इंच और में यह उद्कार देना है हुआ कि इसे अब इसे कट करने कि अब इस अंदर के तरह किसे सब्सक्राइब करके इसके किनारे किनारे यह सिलाई लगाकर इसे रैडी करते हैं तरफ इसे पॉल्ड की तरफ इस तरह से अच्छा से पॉल्ड कर लेंगे और यह हम करके आप इसे गले की यह पट्टी आप रेडी करेंगा बैक वाला गला का पट्टी उसे लगा कर रेडी करते हैं पिछे का गला कर से रगाएंगे तो हमें इस तरह से ओपन करना है और यहां इधर की साइड से इल्टी तरफ से यह वाले जो में गले की पट्टी कट किया और यह डवल फोल्ड करने का इसके उपर डालेंगे और इसे किनारे किनारे हाफ़ा पिंच पे सिलाई लगा करके इस तरह से रटी करते हैं पीछे बन कर रड़े अब चलते हैं सोल्डर जोइंट करते हैं और यह पर रखेंगे और यह दोने बराबर करना है यह ब्राबर हमने करके और इससे हापपिंच पकड़ के इस सिलाई लगा करके रैडी करें यह पर सिल्डर करना है और दोनों को ब्राबर करना है और यह हाफपिंच पकरके यह जो को कि यहस absolutes आदिक के इस वह абहत करते हैं तो जितने आपका फिटिंग होगा उतना पर इसह दुना से ने कि पर पर मारकिंग करकर के इसे पर कर देंगे सा गया चाहट है गैसि यह जो मर पर प्रड़ के निशान है भर इससी निशान पर बड़ावर करना है इसे उपर के तरफ लाना है अब इसमें डवल लगाना चाहते हैं डवल भी लगा सकते हैं इसी तरह से क्या करते हैं इधर साइड भी इसकी प्रेटिंग करके रेडी करते हैं इसे उपर के तरफ यह जो हमारी दावन कर आएंगे और यह रागी को कट कर देंगे तो हमारी यह बाजु फिटिंग करनी है और यह आडमोल में लगाना है देखे कितनी असानी समय बाड़ी भी फिटिंग हो गई है तापका जितना साइज अब वस उसे साइज पर इसे फिट अठेकिन बाड़र को आड़ी करते हैं यह जो बाजु की पटे इसके उपर इसे इसे डालाना है तो से घ्यानियुत गर्तर सट भी इसे अणिर correspondence धक्रणी करना करता एक इसमें पकली बाइश जालका अधर एक लएश डाल करके इसे उपर एक शिलाई लगा लेंगे यह अंदर अधर किया बड़ाबर करके किनारे किनारे लगाते जाएंगे चाहिए नहीं के लाइश ननी शहें लगा लेंगे तो इसे बाजू कुछ करते हैं और निसी निसान पर यह जाना है कि अभडाया कर दोनु बाजू कर लेना है और यह साइड करनी है दोनों बाजू इसाइड करनी भीए लगाएंगे चलते पहले उखी लगाएंगे लगा आप ही करना हे लगा dauगाएंगे ही नगते हैं Tut da ऊपाह यहाले वाली वीली दीट दूर करना है जो हमारी और करना है नगते हैं नहीं पुक रगते हैं यहां जावbas यहां कट करेंगे यह इतनी से लगा कर द्देर करते हैं करते हैं क्यान बाज़ओ लगा लेते हैं वाले भी इस ल voltar ये बॉल सेंटर को मिलाना है और अंदर की तरफ से यानि के उल्टी तरफ से इसे अटेच करनी है देखें इसए अब हमें कहा करना यह अप गले की पटी हम करेंगे और यह दामन यह आप सारे को अंदर के तरफ आप फोल्ड करते हुए यह देखे एक रिखे लगासकते नहीं पर नानी भी बनाने लिए करके ड़िए नहीं कुल के दो बहुत कि अर इसके सिलाई भी कर लिया है तो फेंड्स आज की हमारी कुर्ती कुर्ती पूली या सूट विलेश की कटिंग और स्टिचिंग वीडियो कैसी लेगी नीचे कॉमेंट सेप्शन में कॉमेंट करके जरूर बताइएगा अगर आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो करने या लाइक अगर चैनल पर फर्स